ये जो काउंटर देख रहे हैं दोस्तों, इसका काम पूरा हो गया है। इसमें प्लाई लगाने का काम हो गया है, ऊपर में सिर्फ ग्लास लगाने का काम है और माइका चिपकाने से ही इसका जो काम है पूरा हो जाएगा।
और इस काउंटर के साथ में ही हमने ऊपर का जो अलमारी है इसको भी बना दिया है दोस्तों। इसमें ग्लास का सेफ लगाएंगे। इस तरह से अगर आप बनाएंगे तो एक्स्ट्रा अलमारी बनाने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ऊपर का जो अलमारी है अलग करके बनाने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। और ये जो काउंटर है उसका नीचे हमने व्हील भी लगा दिया है दोस्तों। ये इधर उधर एकदम आसानी से कर सकते हैं। कभी भी अगर दुकान को साफ़ करना है तो इस अलमारी को इधर उधर आप कर सकते हैं, ये फिक्स नहीं है दोस्तों। और थोड़ा अगर जो व्हील है व्हील में जाम कर देंगे तो इधर उधर ये नहीं जाएगा। अभी ये जो व्हील है व्हील को हमने लगाया है दोस्तों, ये देखिए इस टाइप का हमने व्हील को लगाया है दोस्तों। इसका लोड 250 केजी है। और ये जो अलमारी है ये ऊपर का अलमारी है, इसमें ग्लास का हम फिटिंग करेंगे।
नमस्ते दोस्तों, और एक नया वीडियो में आप सभी को दिल से स्वागत करता हूं।
किसी भी दुकान का काउंटर को कैसे बनाया जाता है इस वीडियो में आप लोगों को पूरा डिटेल्स में बताने का कोशिश करूंगा दोस्तों। कितना खर्चा आता है पूरा डिटेल्स में इस वीडियो में आप लोगों को मैं बताऊंगा। और ये जो अलमारी देख रहे हैं ऊपर का, और इसमें जो हमने गैप दिया है दोस्तों, बीट का जो बॉर्डर बनाया है, इसमें सिक्स एम एम प्लाई दे के हम ब्लॉक करेंगे और बाद में इसमें लाइटिंग कर देंगे और ये ऊपर में हम बिठाएंगे। आप लोगों को दिखाया ही है पहले, ये ऊपर में हमने बिठाया है दोस्तों। इस तरह से ये जो ऊपर का जो अलमारी है इसको हमने बनाया था। और इस प्लाई में हम डबल प्लाई लगाएंगे दोस्तों। डबल प्लाई लगा के इसको हम फिटिंग करेंगे, क्योंकि ये सिर्फ बॉर्डर ही है, इसमें कुछ भी नहीं है। बाद में इसमें ग्लास का सेल्फ लगाएंगे और इस टाइप से हम ग्लास लगाने के लिए डबल डबल प्लाई लगा के इसको हम फिटिंग करेंगे। और जो व्हील है व्हील को हम इस तरह से इसका जो नीचे है नीचे हमने फिटिंग किया था दोस्तों, इस टाइप से इसको हम फिटिंग किया।
और एक काउंटर को एकदम आसानी से कैसे बना सकते हैं इस वीडियो में आप लोगों को देखने को मिलेगा दोस्तों। ये जो प्लाई का पीस देख रहे हैं एल टाइप करके हमने दो पीस कटिंग कर दिया है दोस्तों। सेम टू सेम दो पीस कटिंग कर लेना है। और खड़ा जो प्लाई है इसको ऐसे बिठाएंगे, साइड में दो दयार बनाएंगे और सेंटर का जो एरिया है उसको हम खुला रखेंगे। इसलिए ये जो प्लाई का पीस देख रहे हैं खड़ा पीस हमने कटिंग कर दिया है दोस्तों। चार पीस अभी हमने कटिंग कर लिया है। इस टाइप से कटिंग कर लेना है। और इसका जो चौड़ाई है उतना इंची में हमने कटिंग किया है दोस्तों। अगर फ्रंट का साइड में आपको डिज़ाइन बनाना है तो ये जो प्लाई का पीस है इसको आप एक इंची बड़ा करके भी कटिंग कर सकते हैं। अभी मैंने उतना इंची में ये जो प्लाई का पीस है कटिंग कर लिया है और साइड का जो खड़ा प्लाई है उसको फिटिंग भी कर दिया है। और ये जो तरीका है एकदम आसान तरीका है दोस्तों। पहले आप ये जो खड़ा पत्ती है सब कुछ नीचे फिटिंग कर सकते हैं, लेकिन अगर एक एक करके ऐसे फिटिंग करेंगे तो थोड़ा आसान हो जाएगा। और कोने का जो एल टाइप कटिंग करना है प्लाई को, इसको भी हमने कटिंग कर लिया और नीचे में ऐसे फिटिंग कर दिया है दोस्तों। दो पीस इसमें फिटिंग कर सकते हैं पहले। और ऐसे ही जो कोने का जो एल टाइप जो जगह है उसको हमने ऐसे पूरा बना लिया है दोस्तों। आप लोग देख ही सकते हैं इसका जो सेल्फ है ऐसे पूरा फिटिंग कर लेना है। अभी इस तरह से हमने फिटिंग कर लिया है दोस्तों। और जो ऊपर का जो प्लाई है उसको पहले ऐसे फिटिंग कर लेना है। इस टाइप से पहले हमने ये जो ऊपर का प्लाई है इसको फिटिंग कर लिया है और फिटिंग करने के बाद इसका जो नीचे का जो प्लाई है इसको फिटिंग करेंगे। अभी हम इसको पलटा के ले लिया है और प्लाई का सभी टक्कर में फेविकॉल लगाएंगे। और फेविकॉल जो है दोस्तों एकदम अच्छी क्वालिटी का फेविकॉल को ही इसमें लगाना है और फेविकॉल लगाने से ही ये मजबूत होता है दोस्तों। अगर डायरेक्ट कील ठोक देंगे बिना फेविकॉल से तो उतना मजबूत नहीं होता है, इसलिए इसमें हमको फेविकॉल लगाना है और फेविकॉल लगाने के बाद इसमें जो कील है दो इंची का कील हम ठोक देंगे। और खरा जो प्लाई है इसको हमने थोक लिया है दोस्तों। ये जो एरिया है, ये जो खुला एरिया है, इसमें एक सेल्फ आएगा, इसको भी हम बाद में लगाएंगे। और सेल्फ लगाने से पहले ऊपर का जो प्लाई है उसको हम देख लेते हैं दोस्तों। ये नीचे का प्लाई है लेकिन अभी मैं ऊपर में लगा रहा हूँ, इसलिए ऊपर का प्लाई बोल रहा हूँ दोस्तों, लेकिन ये जो प्लाई है ये नीचे में फिटिंग होगा। और इस तरह से इसको हम लगाएंगे और लगा के देख लेंगे कि ये जो बराबर हुआ है कि नहीं, उसका बाद ही इसमें हम कील ठोकेंगे। और ये जो जगह देख रहे हैं इसमें हमने हाफ हाफ कटिंग नहीं किया है दोस्तों। अगर हाफ हाफ कटिंग करते तो उतना ये मजबूत नहीं होता है। अगर खरा पत्ती ज़्यादा होता तो हाफ हाफ कटिंग कर सकता था, लेकिन इसमें खरा पत्ती इतना नहीं है, इसलिए इसमें हमने हाफ हाफ नहीं कटिंग किया है। और इसमें ये जो सेल्फ है, सेल्फ का नीचे एक सोता बीट लगा के इसको हम फिटिंग कर देंगे। और सेल्फ जो है, सेल्फ का जो दागी है इसको हम ऐसे ही पूरा ले लेते हैं दोस्तों और इसको ऐसे पूरा नीचे ही ले लेना है। लेके बाद में कटिंग करके इसमें हम फिटिंग करेंगे। इस टाइप से इसका जो दागी है, दागी को लगा देना है और इसको रख देना है। बाद में इसको कटिंग करना है और कटिंग करने के बाद इसको फिटिंग कर सकते हैं दोस्तों। और पहले भी आप फिटिंग कर सकते हैं, लेकिन इसका जो कटिंग है हाफ हाफ कटिंग हम नहीं करेंगे, इसलिए बाद में इसको हम फिटिंग कर सकते हैं, एकदम आसानी से फिटिंग कर सकते हैं। और ये जो टक्कर है, टक्कर में मैंने अभी फेविकॉल पूरा लगा दिया है और फेविकॉल लगाने के बाद जो नीचे का जो प्लाई है उसको हम अभी फिटिंग करेंगे। इस टाइप से ये जो प्लाई है, प्लाई में अभी कील हम ठोक देंगे दोस्तों। दो इंची का जो कील है इसको अभी मैं इसमें ठोक रहा हूँ। देखिए एकदम बराबर करके फ़ोन का जो साइड है इसको एकदम बराबर कर लेना है दोस्तों। अंदर का साइड को आप बाद में रंडा करके भी मिला सकते हैं, लेकिन फ़ोन का साइड को एकदम बराबर करके अगर फिटिंग करेंगे बाद में रंडा करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा दोस्तों। और जो काउंटर है या अलमारी, अगर किसी भी अलमारी को अगर फिटिंग करेंगे तो फ़ोन का साइड को एकदम अच्छी तरह से मिला देना है और बाद में कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। देखिए ये पूरा अभी जो प्लाई है, प्लाई को हमने एक साइड में कील ठोक दिया है दोस्तों। और कील ठोकने के बाद पूरा जो प्लाई है, पूरा प्लाई को भी फिटिंग करेंगे और फिटिंग कर दिया है दोस्तों। और फिटिंग करने के बाद ये जो ऊपर का जो हिस्सा है इसमें हमको चैनल फिटिंग करना है और चैनल फिटिंग करने के लिए साइड में एक जो बीड है, प्लाई का जो बीड है, इसको एक फ्रेम बना लेना है दोस्तों। ये कटर मशीन से अभी हम ये जो सेम टू सेम करके बीड को पूरा कटिंग कर दिया है और कटिंग करने के बाद ये जो एल टाइप करके हमने एक फ्रेम बना दिया है। देखिए इस फ्रेम को ये जो अलमारी है इसमें हमको ऐसे फिटिंग करना है और फिटिंग करने के बाद इसका जो नीचे का जो हिस्सा है इसमें हमको चैनल लगाना है दोस्तों। और इस फ्रेम में हमको ग्लास के लिए पतम कटिंग करना है दोस्तों। इसमें कटर मशीन से ही हम जो 12 एम एम ग्लास है इसके लिए खासा कटिंग करेंगे। 12 एम एम भी आप लगा सकते हैं, अगर नीचे सपोर्ट होगा तो 8 एम एम का जो ग्लास आता है उसको भी लगा सकते हैं। अभी ये जो फ्रेम हमने बना दिया है और कटर मशीन में ये जो बीड है, बीड को हमने बांध लिया है दोस्तों। बांधने के बाद इसमें हम खासा कटिंग करेंगे और ब्लेड जो है, ब्लेड का जो सेटिंग है ऐसे पूरा देख लेना है, इसको कितना गहराई तक आपको बनाना है इसको देख लेना है। और देखने के बाद जो पतम है इसको हमने कटिंग कर लिया है। और कैसे कटिंग करना है थोड़ा मैं उसको भी दिखा देता हूं दोस्तों। देखिए ये जो काउंटर है इसका ऊपर में ही ये जो फ्रेम है, फ्रेम को हमने रख दिया है और रख के कटर मशीन को इस तरह से धीरे धीरे चला के ये जो पतम है इसको हमने निकाल दिया है। देखिए ऐसे पूरा निकाल लेना है और निकालने के बाद ही इसमें आप गिलास को फिटिंग कर सकते हैं। अभी ये जो काउंटर है, काउंटर का ऊपर का पूरा काम हो गया है और इसमें नीचे का जो पाया है उसको लगाना है। और ये जो रबिद है यानी कि जो पतम है उसको मैं थोड़ा नज़दीक से दिखा देता हूँ। देखिए ये इसका जो पूरा रबिद है ये पूरा हो गया है। अभी नीचे का जो पाया है इसको फिटिंग करना है। नीचे का जो पाया है, पाया को फिटिंग करने के लिए हमने ये जो प्लाई का पीस है, पीस को कटिंग कर दिया है दोस्तों। ये तीन इंची से दो सूत कम करके हमने कटिंग कर लिया है। और इस काउंटर में हमको व्हील फिटिंग करना है दोस्तों, यानी कि सक्का को लगाना है। और सक्का लगाने के लिए इसका जो पाया है, पाया को कैसे बनाना है थोड़ा मैं दिखा देता हूँ। देखिए ये जो पाया है, पाया को हमको एल टाइप करके बनाना है। प्लाई का जो पत्ती है, पत्ती हमने कटिंग कर लिया है और कटिंग करने के बाद इसमें फेविकॉल लगा के इसको एल टाइप करके हम फिटिंग करेंगे। फिटिंग करने के बाद इसमें हमको व्हील लगाना है दोस्तों। व्हील को ऐसे लगाना है कि बाहर से दिख नहीं सकते हैं कि इसमें व्हील लगाया हुआ है कि नहीं, सक्का लगाया हुआ है कि नहीं, दिखना नहीं चाहिए। अगर व्हील को बाहर से दिखता रहेगा तो उतना अच्छा नहीं होगा, इसलिए इसका जो पाया है, पाया को कुछ इस तरह से लगाना है और लगाने के बाद इसमें आपको सक्का फिटिंग कर देना है और ये जो काउंटर है, काउंटर इधर उधर करने में एकदम आसान हो जाएगा। इस तरह से ये जो पाया है, पाया को हमने फिटिंग कर दिया है और फिटिंग करने के बाद काउंटर में भी अभी फेविकॉल लगा रहा हूँ और फेविकॉल लगाने के बाद इसको ऐसे पूरा फिटिंग कर लेना है। देखिए इस तरह से इसको फिटिंग कर देना है और फिटिंग करने के बाद इसमें आप व्हील या सक्का को एकदम आसानी से लगा सकते हैं। उसके हिसाब से जो पाया है, पाया को आप बना लेना, बाद में कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। अगर चक्का बड़ा होगा तो ये जो पाया है, पाया को भी थोड़ा बड़ा करके बनाना होगा। अगर छोटा साइज़ का आता है तो छोटा करके बनाना होगा। इस टाइप से मैंने ये जो पाया है, पाया को अभी लगा दिया है दोस्तों। और लगाने के बाद इसमें हम व्हील लगाएंगे। अभी ये जो व्हील है, व्हील को भी हमने फिटिंग कर दिया है दोस्तों। और किस तरह से फिटिंग करना है थोड़ा मैं दिखा देता हूँ। देखिए ये जो व्हील है, व्हील में स्क्रू है दोस्तों, साइड में दो स्क्रू है, दो स्क्रू हमने लगाया है। और ये जो स्क्रू है, स्क्रू मेटल स्क्रू को ही इसमें लगाना है दोस्तों। डेढ़ इंची का जो स्क्रू आता है उसको भी आप लगा सकते हैं, क्योंकि प्लाई जो है प्लाई डबल हो गया है और इसमें आप डेढ़ इंची का स्क्रू को भी एकदम आसानी से लगा सकते हैं। अभी मैंने इसमें जो स्क्रू है स्क्रू को लगा दिया है दोस्तों। और स्क्रू लगाने के बाद इस तरह से पूरा व्हील हमने लगा दिया है। इसमें हमने देखिए किस तरह से लगाया है। और ऐसे लगाने के बाद ये जो काउंटर है, काउंटर का नीचे का काम पूरा हो जाएगा और इसको हम अभी पलटा हूँ दोस्तों।
इसको हम थोड़ा चला के भी दिखा देता हूँ।
देखिए इसका जो व्हील है, व्हील कहाँ पे है आपको पता ही नहीं चलेगा। और ये जो काउंटर है, काउंटर का यहाँ तक जो काम है पूरा हमने दिखा दिया है। और बाद का जो काम है, माइका कैसे लगाना है और भी काम है उसको भी मैं दिखाऊँगा दोस्तों। और ये ऊपर का अलमारी किस तरह से हमने बनाया था उसको भी मैं थोड़ा दिखा देता हूँ दोस्तों। देखिए तीनों साइड में ऊपर का जो तीनों साइड है उसमें हमने डबल डबल प्लाई लगाया है और नीचे का जो साइड है उसमें हमने सिंगल प्लाई लगाया है। और बॉर्डर का जो बीट है दो इंची का बीट हमने बना के लगाया है। दो इंची का बीट तीन सूत तीन सूत करके सभी साइड में निकाल देना है और नीचे का साइड में ज़्यादा निकल के रखना है, क्योंकि बाद में ये जो काउंटर है काउंटर के साथ में इसको फिक्स कर देना है दोस्तों। फिक्स भी कर सकते हैं, इसको लगा के फोल्डिंग भी कर सकते हैं। एकदम अच्छी तरह से इसको फेविकॉल लगा के हमने ये जो बीट है, बॉर्डर का बीट जो है इसको हमने कील ठोक दिया है। बाद में इसमें हम माइका लगाएंगे और अंदर के साइड से ग्लास फिटिंग कर देंगे और इसको नाप के अंदर का साइड में बराबर करके इसको बना देना है दोस्तों। और ये जो काम है पूरा हो गया है, माइका लगाना बाकी है और इसमें ग्लास का सेल्फ लगाएंगे। और आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक और चैनल में अगर नया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना दोस्तों। मिलेंगे एक नया वीडियो में और इसका जो पार्ट टू है उसको भी हम दिखाएंगे बाद में।